पूरी दुनिया में जब भी कोई व्यक्ति धम्म में पहला कदम रखेगा तो उसको तीन बातें छोड़नी पड़ेंगी या तीन बातें अनुभब करनी पड़ेंगी जो उसे छोड़नी है यह उसका सबसे पहला कदम है अगर वो यह तीन बातों को अपने साथ रखेगा तो वो धम्म के पहले कदम को आगे नहीं चल पाएगा और वो सोतापन्द का जो लेबल है या सोतापन्द की जो अवस्था है या सोतापन्द का जो इस्टेज है उस तक कभी नहीं पहुँच पाएगा सोतापन्d होने के लिए, यानि धम्र की पहली अवस्था को प्राप्त करने के लिए ये तीन चीजे हर एक व्यक्ति को चाहें वो नर है या नारी है जो धम्र सीखना चायते हैं, धम्र में आना चायते हैं, वो छोड़ने ही पड़ेंगی, इसलिए इसको अच्छी तरह से समझ क्योंकि वो जो छोड़ते हैं, वो भी पहले इसका अनुभव करते हैं, पहले देखते हैं कि क्या ये छोड़ने लायक है या नहीं, छोड़ने के लावा कोई चारा है या नहीं, तब ही छोड़ते हैं, किसी के लिए ये कंपल्शेशन नहीं है, कोई कंपल्शरी नहीं है, नियम इसलिए है कि आपको पहले ये छोड़ेंगे तब आपको धम सीखना है आप उसका पहले अनुभब कर लीजिए जब आपको लगे कि धम इससे आगे नहीं पड़ पाएगा तो वो अपने आपी छोड़ती चले जाती है जैसे सरीर पे पड़ा हुआ कोई मोटा कंबल अगर गर्मी में आदमी उसको लाद के चलेगा तो उसे खुद ऐसास होगा कि इस कंबल की वैसे उसको बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है और पसीना आ रहा है और आगे चलना इस गर्मी में दूबर हो गया है तो वो सकंबल को छोड़ ही देता है ठीक ऐसे ये तीन बात है इन तीन बातों में जो पहली बात है वो है सक्काय दिठ्थी सक्काय दिठ्थी पाली का शद्ध है इसको संसकायद भासा में सत्काय द्रश्टी बोलते है और सतकाय का मतलब या सकाय का मतलब है से काया और दिठी माने देखना से माने होता है स्वेम मैंने पहले भी आपको बताया है कि जहां पाली में से लग जाता है या जो अब हिंदी बोलते हैं जो भासा चलती है उसमें जो से है जैसे से सार यारी संसार संसार का मतलब है स्वयम का सार संसार का मतलब वर्ड नहीं है वर्ड दुनिया बाद में इसको बुला गया है क्योंकि पाली की भासा में दुनिया को या वर्ड को परलोग बुला जाता है तो से सार का मतलब है स्वयम का सार या निज का सार से माने निज होता है, स्वयम होता है, सेल्फ होता है, स्वयम होता है, खुद होता है, तो यहां सत काय दश्टी है, इसका मतलब है कि से काया दिठी, अपनी स्वयम की काया को देखना, तो देखने के लिए उसको तीन तरह से देखनी होती है, पहला जो देखना होता है, वो दे मानता है कि सरीर हमारा अनंद काल तक रहता है तो वो सतकाय दिश्टी उसको छोड़नी पड़ेगी स्वयम की ये दिश्टी छोड़नी पड़ेगी काया के बारे में क्योंकि सरीर अनिच है नित है तो अगर किसी को ऐसा धम में लेके चलता है कि सरीर हमारा नित्त है हमेसा हमारे साथ रहेगा तो वो धम में आगे नहीं बढ़ पाएगा दूसरा आता है भव दिठ्थी भव दिठ्थी का मतलब है होने की द्रष्ठी क्या होना है अगर किसी को लगता है कि जीवन सिर्फ जीवन और मिर्टू के बीच का समय है यानि कि हम जो पैदा होते हैं और हम जो मरते हैं उसके बीच का ही जीवन है तो ये द्रष्टी उसको छोड़नी पड़ेगी क्योंकि जहां से जीवन आरंब होता है वो पहले कहीं से चलता है और जहां जीवन समाप्त होता है वहां से वो आगे पड़ता है इसको बहुत सारे लोग आत्मा बोल सकते हैं मगर ये आत्मा नहीं है, ये साउल नहीं है क्यों नहीं है, क्योंकि आप अपने माबाप की संतान है और आपके माबाप किसी की संतान है और आपके पुत्र या पुत्री आपकी संतान है तो ये कहना कि आगे का जनम होता ही नहीं है बिल्कुल जूट है क्योंकि आगे के जनम तो आप खुद भी है और आपके माता पिता भी है पीछे के जनम आपके माता पिता है और आगे के जनम आप है और आपके बच्चे है तो जनम तो लगातार लगातार आगे बढ़ रहा है प्रिकरिया आगे बढ़ रही है मगर वही जनम नहीं है यानि के पुनर जनम नहीं है आप जो जैसे अब हैं उसका पुनर जनम same to same birth नहीं है next birth है अगला birth है इसलिए भव दिर्थी में अगर कोई ये मान के चलता है कि जीवन मेरा जीने से लेके और मने के बीच समाप्त हो गया और आगे ये काम नहीं करेगा तो ये दिर्थी उसको छोड़नी पड़ेगी क्योंकि भगवान बुद्ध नहीं ये देखा कि जीवन जब एक समाप्त होता है तो उसके जितने कम है उनकी एक फाइल बनती है उस फाइल में कोड होते है वो कोड वाइबरेशन के तरंगों के रूप में चलते है और जहां जब जीवन समाप्त होता है तो वो कोड की फाइल जैसे आज के समय वाइफाई ट्रांसफर होता है ऐसे ही सबसे ज़्यादा कमों की जो फाइल होती है या करम के कोड होते हैं या formation of work होता है वो तरंगों के रूप में जाता है और जो receiver उसको गरन कर सकता है यानि के जहां के लिए वो code बना हुआ है जिस suitable city के लिए बना हुआ है उस जगे जाके वो code एक्टिवेट हो जाता है और वहां जाके वो रूप यानि के hardware यानि के सरीर बनाने की प्रिकरिया आरहम कर देता है ये भगवान बुद्ध ने सबसे पहले धमों में वैसाक पूर्णमा की रात को people के पिड़ के नीचे तीसरे पहर में प्रतित्य समुत्पाद में dependent origination में देखा और जाना तो दूसरी दश्टी भव की दश्टी है और तीसरी जो डिठी है वो है बिभव दश्टी बिभव दश्टी में क्या होता है कि ये मानना कि मरने के बाद आत्मा होती है यानि आत्मा को मानना सोल को मानना और ये मानना कि हम ऐसे के ऐसे रूप से जीवन से बाहर निकल के जा रहे हैं आत्मा में और जो हमारा विज्ञान होता है वियाना होता है जिसको कोड़ बताया फॉरमेशन इसमें बड़ा भारियंतर है आत्मा के वारे में बाद में ऐसा बताया गया अनुमान लगाया गया कहा गया क्योंकि देखा तो किसी नहीं कि ये ना मरती है ना घरती है न नहीं कि राग और दूयस और मोह मूरता के सारे कर्मों को जीरो कर दें तो फिर कुछ निकल के जाएगा ही नहीं। कोई चीज चाहिए या नहीं उनकी एक्षा रही कि हमें कोई चीज से दुएस है नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं उनकी एक्षा रही कि हमें चाहिए भी हमें नहीं भी चाहिए यानि मोह मूरता भी तो उनका जो अंदर का पूरी हार्डिस्क थी जो उनका मे नमुरी रहती थी, code रहते थे, वो सारा उन्होंने जीते जी, delete कर दिया, format कर दिया, उसमें एक भी file नहीं बची, और जब एक भी file नहीं बची, तो code transfer ही नहीं हुआ, उनके सरीर के खतम होने के बाद, और जब code transfer ही नहीं हुआ, तो आगे receiver को कुछ मिला ही नहीं, जैसे हम किसी को photo भेजते हैं, और photo अगर हम भेजें ही ना, तो सामने वाला receive क्या करेगा, ऐसे ही उन्हों के पास में कुछ भेजने के लिए था ही नहीं, उन्होंने जीते जी खतम कर दिया, तो उन्होंने निबान और अमरत्पत को मोख को चक लिया, सारे दुखों को यहीं छोड़ दिया, तो ये तीन जो दश्टी होती हैं, विभव की, भव की, और सरीर है या नहीं, अनिच है या निच है, इन तीनों को सकायद दिख्थी बोलते हैं, इसको हम पांच प्रकार से ऐसे भी कह सकते हैं, एक शाष्वत के रूप में, संस्कायद भासा में के, शाष्वत का मतलब है जो हमेसा रहता, यानि सरीर हमेसा रहता है, कभी खतम नहीं होता, हमेसा रहे, एक उच्छे दवाद है, उच्छे दवाद का मतलब है, कि सरीर अंत हो गया, फिर कभी दवारा से, वो आगे बढ़े गया नहीं, एक है नास्ती, नास्ती का मतलब है कि है ही नहीं, यानि कि जो मरने के बाद में, कुछ है ही नहीं, इसको नास्ती बोलते हैं, इनी लोगों को बाद में नास्तिक कहा गया है, एक है अहेतुकक, ए हेतुक माने होता है, ए हेतुक, यानि हेतुको जो नहीं मानते हैं, जो हेतुबाद को नहीं मानते, कारण को नहीं मानते, जो ये कहते हैं कि हम कारण और उसके रिजल्ट को नहीं मानते पटच्य समुत्पात को नहीं मानते एक ए हेतुख होते हैं हेतुवादी और एक होता है अक्रिया द्रश्टी अक्रिया द्रश्टी का मतब है जो वैवारिक बातों को ना मानता हो इसकों पाँच भागों में ऐसे भी device कर सकते है इस तरह से यह सक्काई दश्टी होती है तो सक्काई दश्टी को आपको छोड़ना पड़ेगा सक्काई दश्टी को तब धमो में आप आगे बढ़ सकते हैं यह है बात नमबर एक की नमबर दो में जो आता है वी चिकिच्चा वी चिकिच्चा का मतलब है कि जो आपको संदेश है जो संदेश है जो डाउट्स है जो आपके मन में है या नहीं है या धम के प्रती आपको संदेश आ गया या अपने प्रती संदेश आ गया या जो बातें आपने सिखाई जा रही है उनके प्रति आपको यकीन नहीं हुआ या जो बातें आप कर रहे हैं और जो अनुभव कर रहे हैं उस पर आपको यकीन नहीं हुआ और आप संदे में रहेंगे तो आप धम में प्रकती नहीं कर पाएंगे धम को नहीं सीख पाएंगे क्योंकि आप संदे में घरे रहेंगे आपका मन तो संदे में रहेगा कि पता नहीं ये काम करेगा या नहीं करेगा पता नहीं मैं ठीक जा रहा हूँ या नहीं जा रहा हूँ पता नहीं ये जो मुझे बताया जा रहा है या असर कर रहा है या नहीं तो आप उसको देखेंगे नहीं, संदे में रहेंगे, ठीक इसी पिकार से, जैसे कोई व्यक्ति, अगर कोई बीमारी चालतर फैल लई हो, तो उसको हमेसा ये संदे रहता है, कि पता नहीं मुझे ये बीमारी आ गई या नहीं आ गई, तो वो वैसे ही बीमार हो जाता है, जब पड़ा हुआ है आँख पर उसको पूरी तरह से क्लियर करना पड़ेगा, आप अनुभाव से देखें, कि जो आपको बताया जा रहा है, तो इसको संदे के पड़दे को हटा दें, तो आप फिर धम में थोड़ी आगे प्रगति करेंगे, और तीसरा होता है, सील बतंग, सी सील है, वो वारित होते हैं, जिनसे अलग रहना होता है, नहीं करना होता है, और कुछ सील ऐसे होते हैं, जिनने करना होता है, तो जो ऐसे करमकांड या ऐसे हानिकारक नियम हैं, जो धम में बांधा डालते हैं, जो आपने पहले से सीखे हैं, जिसमें आप किसी चमतकारिक च जो सरीर से आगे उसको देखना चाहते हैं, या कोई चिन है, या कोई मूर्ती है, या कोई पत्थर है, या कोई ताबीज है, या कोई धागा है, या कुछ है, आपका अगर यकीन और विश्वाज उसमें है, कोई कहानी आपने सुनी या कोई बात आपको बताई, आपका यकीन अगर उसमें है तो धम में प्रिगती नहीं हो पाएगी क्योंकि धम में इन किसी भी चीज का कहीं कोई स्थान है ही नहीं पूरे धम में ना तो चमतकार है ना ही गौड है ना ही कोई चमतकारिक सकती है ना ही कोई चीज अपने आप होती है नहीं कभी किसी चीज अपने आप होने का कोई उधार है सभी काम मनुस्य को करने पड़ते हैं प्राणी को करने पड़ते हैं इसलिए जूटी बातों को गरना करने का ये सील वत्तम होता है इसको सील परामास या सील परामर्स भी बोलते हैं यानि कि मिध्या जो जूटी बात हैं उनको गरण ना करने का नियम तो ये तीन बातें जो लोग सबसे पहले करते हैं इसको हम सक्काइदर्ष्टि या सत्काइदर्ष्टि या सीलबबतंग या इसको वीचिकित्सा बोलते हैं तीनों चीज होने के बाद में तब आदमी पहले कदम में यानि की सोतापन की अवस्था में पहुचने के लिए त्यार होता है धन्यवाद संखन शरनं गच्छा में पतं शरनं गच्छा में धन्यवाद संखन शरनं गच्छा में पतं शरनं गच्छा में पतं शरनं गच्छा में धन्यवाद